Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो आपको upsc और स्टेट पीएससी दोनों में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का pdf चाहिए तो क्या करना है, डायरेक्टली टेलीग्राम पर जाना और जाके सर्च बॉक्स में टाइप कर सकते हो चैनल का नाम Deepak Yadav Education, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf link के नाम से एक लिंक भी दिया गया है। दोनों ही तरीके से आप लोग इस चैनल तक पहुंच पाओगे और यहां पे आप लोग डेली बेसिस पर इस टीएनए के pdf को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप लोग मुझसे कनेक्ट होकर अपनी सारी क्वेरीज को पूछ सकते हो। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, हमेशा की तरह वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। जो हमारा टारगेट रहता है हमेशा की तरह वह टू के प्लस लाइक का आपको अचीव करवाना है। एक सेकंड लगेगा, आप लोग यहाँ पर इस प्रकार से अपना सपोर्ट दिखा सकते हो। तो यह है हमारा आज का सबसे पहला और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। इस आर्टिकल का जो इंपॉर्टेंस है वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम लोग एक टर्म के बारे में चर्चा करेंगे, कोल गैसिफिकेशन। आपने काफ़ी बार सुना होगा। यहाँ पे हम सीखेंगे कोल गैसिफिकेशन क्या है और कौन सा प्रोसेस यहाँ पर यूज़ किया जाता है इस कोल गैसिफिकेशन के अंदर में। तो इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर 3 से रिलेट कर पाओगे। हमारे सिलेबस में टॉपिक्स हैं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, डिग्रेडेशन और कंजर्वेशन का। तो इन तीनों ही टॉपिक से ये आर्टिकल रिलेट हो पाएगा। सबसे पहले इस news को काफ़ी तेज़ी से कवर किया जा रहा है। भारत का एक एम है, एम यह है कि हम लोग 2030 तक लगभग 100 मिलियन टन तक के आसपास का कोल गैसिफिकेशन करेंगे। तो इस कोल गैसिफिकेशन का 100 मिलियन टन तक का हम लोगों ने अपना एम रख रखा है, इसको हमें 2030 तक अचीव करना है। That is why ये चर्चा में आया और इसी वजह से हम लोग को यहाँ पर ये कोल गैसिफिकेशन जो टर्म है वो सीखनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, कोल को हम लोग गैसीफाई करेंगे, यानी कि कोल को हम लोग यहाँ पर एक गैस फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। अब उस गैस फॉर्म को कन्वर्ट करने के लिए हम लोग को क्या करना है, एक बहुत सिंपल सा प्रोसेस आपको ये देखने को मिलेगा। कोल को गैस फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए एक बेसिक्स से नजर आएंगे। एक जगह पर आपको कोयला, ऑक्सीजन और वाटर, क्या है, तीन चीजें हैं यहाँ पर, कोयला, ऑक्सीजन और वाटर। इन तीनों को साथ में हम लोग एक ही जगह पर जलाएंगे। जब साथ में एक ही जगह पर जलाएंगे तो इससे हम लोगों को मिलेगा सिन गैस, ठीक है। सिन गैस के साथ साथ काफ़ी सारा रेसिड्यू, काफ़ी सारा वेस्ट मटेरियल भी मिलेगा, लेकिन उन वेस्ट मटेरियल को साफ करके हमारे पास एक proper clean of syngas मिल जाती है। इस सिन गैस का ही हम लोग काफ़ी सारी जगह पर इस्तेमाल करते हैं। अब ये सिन गैस के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले ये ध्यान रखना, जब ऑक्सीजन, कोल और वाटर को हम लोग साथ में यानी एक साथ करके जलाते हैं तो यहाँ पर कुछ कंडीशंस अप्लाई होती हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ प्रेशर रखा जाता है, लगभग 30 किलोग्राम पर स्क्वायर सेंटीमीटर से ज़्यादा का प्रेशर होगा और जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 725 से लेकर 1200 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर रखा जाता है। तो इन कंडीशन के बेसिस पर इन तीनों चीज़ों को साथ में जलाएंगे। इनको साथ में जलाने से यहाँ पे काफ़ी सारा स्लैग वगैरह मिलता है। यहाँ पे आप देख पाओगे काफ़ी सारा वेस्ट वगैरह हम लोगों को मिल जाता है। लेकिन इस वेस्ट के साथ साथ यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हम लोग और भी देख पाते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जब इनको जलाएंगे तो हमें एक सिन गैस मिलेगा, जैसे मैंने आपको बताया। तो सिन गैस के अंदर क्या होता है, देखो सिन गैस बेसिकली खुद एक मिक्सचर है। यहाँ पर मीथेन देखने को मिलेगा, कार्बन मोनोक्साइड देखने को मिलेगा, हाइड्रोजन देखने को मिल जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर। ये सारी चीज़ें मिलकर यहाँ पर सिन गैस बनता है, तो आप लोग ध्यान रखना। क्लियर हुआ? इतनी यहाँ पर इंफॉर्मेशन आप लोगों को लेनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। अब जो ये सिन गैस निकल कर आई है, यही हमारे पास एक गैस आ गई है जिसको हम लोग सिंथेटिक गैस के नाम से भी जानते हैं। अब इसी सिंथेटिक गैस का हम लोग काफ़ी सारी जगह पर यूज़ कर सकते हैं, जैसे फर्टिलाइजर्स को बना सकते हैं, खाद को बनाया जा सकता है, एज अ फ्यूल इस्तेमाल कर सकते हैं, एज अ एनर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पर ये सिन गैस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो सिन गैस बेसिकली क्या है, सिंथेसिस है, यानी कि मिक्सचर है किस चीज़ का, सीओ का यानी कार्बन मोनोक्साइड का, और साथ ही साथ यहाँ पे हाइड्रोजन का। इसी को हम लोग यहाँ पर सिन गैस बोलते हैं। इसके अंदर कुछ चीज़ें और ऐड हो जाएंगी, तो यहाँ पर ये अलग अलग टर्म से भी जाना जाता है, बट कोल गैसिफिकेशन के अंदर आपको ये सिन गैस मिल जाती है, ध्यान रखना। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो कोल गैसिफिकेशन हम लोग करते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा। देखो सबसे पहला इंपॉर्टेंस होगा जो स्टील बनाने वाली कंपनियां हैं, बहुत बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं जो कि स्टील को बनाते हैं। ये सब आज के टाइम पर जब स्टील को बनाते हैं तो यहाँ पे एनर्जी को जनरेट करने के लिए कोयले को जलाते हैं, कोकिंग कोल को। तो कोयले को जलाने के बाद में यहाँ पर क्या होता है, इस स्टील की मैन्युफैक्चरिंग करवाई जाती है। अब जब ये कोकिंग कोल को जलाते हैं तो ऑब्वियस ही बात है इस कोयले को चाहिए भी भरपूर मात्रा में। तो ये जो कोयला है इसको हम लोग बाहर से मंगाते हैं कोकिंग कोल को, और ये काफ़ी ज़्यादा महंगा भी होता है। तो अब इस कोकिंग कोल की जगह हम लोग क्या कर सकते हैं, इस कोल गैसिफिकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि अब यहाँ पे आप देख पाओगे कोकिंग कोल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, प्लस आप लोग पहले इंपोर्ट कर रहे थे उसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे जो कॉस्ट वगैरह है, पैसा वगैरह काफ़ी बच जाएगा। इन प्लांट्स के अंदर हम लोग इसी सिन गैस का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसी सिन गैस की मदद से हम लोग यहाँ पर इन स्टील की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि सिन गैस का जो इस्तेमाल है हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए भी कर सकते हैं, प्लस यहाँ पे कुछ केमिकल्स वगैरह या फिर खाद वगैरह बनाने के लिए भी कर सकते हैं। तो ये इसके सिन गैस के फ़ायदे देखने को मिलते हैं। अब बात करें तो सिन गैस बना है कोयले से। अब देखो कोयला भी यहाँ पर आपको दो चार प्रकार का देखने को मिलता है। कोयले को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन ध्यान रखना। अब की बार ना कोयला यार बहुत ज़्यादा चर्चा में है, क्योंकि रिसेंट डेज में हम लोगों ने पावर क्राइसिस देखा था, है ना, तो उस समय भी कोयला काफ़ी चर्चा में था, तो अभी भी कोयला काफ़ी चर्चा में है।
जब हम लोग बात करते हैं कोयले की तो यहाँ पर आपको तीन प्रकार से देखने को मिलेगा। वैसे जो टाइप्स ऑफ कोल है वो अलग है, मैं यहाँ पर कुछ और चीज़ बता रहा हूँ। कोल के यूजेस क्या-क्या होते हैं। कोल के अलग-अलग आपको यूज़ देखने को मिलेंगे, जैसे कि सॉलिड कोल यानी जो कोक वाला कोल है, इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं आयरन बनाने के लिए, स्टील बनाने के लिए और दूसरे मेटल्स बनाने के लिए यहाँ पर इस वाले कोल का इस्तेमाल किया जाता है। फिर उसके बाद कोल का एक दूसरा यूज़ होता है लिक्विड की तरह, जहाँ पे कोल तार वगैरह बनाया जाता है, है ना। इसके लिए डाई, फिर ड्रग्स और परफ्यूम्स वगैरह भी बनाए जाते हैं। फिर उसके बाद कोल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं गैस की तरह, कोल गैस, इसका हम लोग एज अ फ्यूल इस्तेमाल करते हैं इंडस्ट्रीज़ के अंदर, जैसा मैंने आप लोग को यहाँ पर कोल गैसिफिकेशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी है। आगे आते हैं। अब जब हम लोग बात करते हैं, हमने देख लिया कोल के यूजेस यानी इसके यहाँ पर किस किस तरीके से यूज़ किया जा सकता है। अब कोल के प्रकार के बारे में चर्चा करें तो टाइप्स ऑफ कोल के अंदर आपको पता होगा हम लोग मेजरली चार कोयले के बारे में हमेशा पढ़ते हैं। वो चार कोयले कौन-कौन से हैं? एक होता है यहाँ पर पीट, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट, और दूसरा यहाँ पर एक सब बिटुमिनस के नाम से भी जाना जाता है, आप ध्यान रखना। अब ये चारों ही यहाँ पर, वैसे तो पीट कोई कोयला नहीं है, लेकिन लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट और सब बिटुमिनस, ये यहाँ पर चारों कोयला देखने को मिलता है। अभी जो चार प्रकार जिसके मैंने आपको नाम बताए हैं ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, और इनकी जो कंडीशन है, मतलब कि आप, आप कहो कि बेस्ट कौन सा है। देखो कोयला हमेशा वही बेस्ट होता है जिसके अंदर कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा। ऑब्वियस सी बात है, जिस भी कोयले के अंदर कार्बन ज़्यादा होगा वो पोल्यूशन यानी प्रदूषण भी उतना ही ज़्यादा करेगा, क्योंकि कोयले को जलाएंगे तो वहाँ से कार्बन निकलेगा, पोल्यूशन भी उतना ही होगा। लेकिन यहाँ पे पोल्यूशन के साथ साथ वो एनर्जी भी उतनी ज़्यादा ही जनरेट करेगा। तो कोयला हमेशा कौन सा अच्छा है, जिसमें कार्बन कंटेंट ज़्यादा आपको देखने को मिलता है। क्लियर हो गया, इतना आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना। और कोयले को हम लोग बरीड सनशाइन के नाम से भी जानते हैं। लेकिन आपको ये बताना है आज के टाइम पर दुनिया भर में जो मेजर प्रोड्यूसर हैं कोयले की वो कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं। टॉप कंट्रीज़ के टॉप थ्री कंट्रीज़ के नाम नीचे comment सेक्शन में लिख देना। प्लस इंडिया के अंदर कौन-कौन से स्टेट जो है वो टॉप प्रोड्यूसर की तरह देखे जाते हैं कोयले के मामले में। तो ये दो क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं, नीचे comment सेक्शन में इसका आंसर आपको लिखना है। अब उसके बाद यहाँ पर एक और मेजर टर्म आती है, वो है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के बारे में मैंने आपको कितनी बार पढ़ाया है, है ना। यहाँ पे सिंपल सा मैं आपको बता दूं, हाइड्रोजन एक ऐसा एलिमेंट आपको देखने को मिल जाएगा कि अगर हम उसको जलाएं तो उससे पोल्यूशन नहीं होता। हाइड्रोजन जलाने से हम लोगों को क्या होता है, पानी निकलता है, है ना, पानी मिलता है हाइड्रोजन जलाने से। तो इसी वजह से आज के टाइम पर हम लोग हाइड्रोजन के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और जो हाइड्रोजन है वो हम लोग को कोल गैसिफिकेशन से भी मिल जाता है, क्योंकि जैसा मैंने अभी आप लोगों को बताया, जब हम लोग कोल को गैसीफाई करेंगे, जो प्रोसेस मैंने आपको बताया था उसका यूज़ करके, तो इसमें से हम लोग को क्या मिलता है, इसमें से हम लोगों को हाइड्रोजन भी मिलता है, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ साथ हाइड्रोजन भी मिलता है। तो कोल गैसिफिकेशन का ये फ़ायदा है कि भाई हमें इसमें से हाइड्रोजन मिल गया, और हाइड्रोजन एक ऐसे एलिमेंट है जिससे पोल्यूशन होता नहीं है। हाइड्रोजन को जलाते हैं तो हम लोग को वाटर मिलता है। तो हाइड्रोजन का भी यूज़ हम लोग काफ़ी सारी जगह पर कर सकते हैं, अमोनिया बनाने के लिए। प्लस हम लोग अपनी हाइड्रोजन इकोनॉमी को एक बूस्टअप दे सकते हैं, क्योंकि हम लोग आज के टाइम पर हाइड्रोजन के ऊपर ज़्यादा काम कर रहे हैं। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि हाइड्रोजन का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा हो और हमारी जो इकॉनमी है हम लोग उसके अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करवाएं हाइड्रोजन से।
जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, आज के टाइम पर हर साल हम लोग हाइड्रोजन का जो कंजम्पशन है वो लगभग 6.7 मिलियन टन्स के आसपास करते हैं। हमारा गोल यह है कि हम लोग साल 2030 तक इस कंजम्पशन को बढ़ा दें। कंजम्पशन बढ़ाने के बाद में लगभग 11.7 मिलियन टन्स तक का कंजम्पशन हम लोग यहाँ पे करेंगे। इंडिया के अंदर सॉरी जो डिमांड है वो यहाँ पर बढ़ जाएगी इतनी ज़्यादा, ठीक है। तो हाइड्रोजन की डिमांड बढ़ेगी, कंजम्पशन भी बढ़ेगा, तो आप लोग देख पाओगे। तो बेसिकली यहाँ पर बोला गया कि हाइड्रोजन को हम लोग बना सकते हैं इस कोयले की मदद से और कोल गैसिफिकेशन के प्रोसेस की मदद से। तो हाइड्रोजन के अंदर भी यहाँ पर ये जो कोल गैसिफिकेशन है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आपने अभी तक तो देख लिया कि हाँ यार एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट है, हम लोग कोयले का काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहीं पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स, काफ़ी सारी कंसर्न्स पैदा होते हैं कि अगर हम लोग कोयले का गैसिफिकेशन करते हैं तो इससे सबसे पहली प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट होगी एनवायरमेंटल पर्सपेक्टिव से, यानी हमारे वातावरण के अंदर हमारा जो एक तरीके से एनवायरनमेंट है उसके अंदर काफ़ी सारा पोल्यूशन होगा, क्योंकि जब हम लोग कोल गैसिफिकेशन करते हैं तो इससे बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, बहुत सारा पोल्यूशन निकलता है, है ना, इस प्रोसेस के अंदर। जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारा वेस्ट भी जनरेट होता है, तो इसकी वजह से हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान हो जाएगा। इनफैक्ट यहाँ पर सीएससी के थ्रू एक एस्टिमेशन दिया गया है, इन्होंने एक अंदाज़ा बताया है कि अगर आप लोग 1 यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हो, ठीक है, अगर आप लोग मान लो कि कोल गैसीफाई यानी कि जो कोल गैसिफिकेशन का यूज़ करके एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बनाते हो, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि जो कोल गैसिफिकेशन है इससे हम लोग बिजली को भी बना सकते हैं, यानी जो ये कोल से हमने गैस बनाई है इससे बिजली भी बन जाएगी। तो अगर एक यूनिट इलेक्ट्रिसिटी हम लोग कोल गैसिफिकेशन से जनरेट करते हैं तो बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, इससे पोल्यूशन भी बहुत ज़्यादा होगा। पोल्यूशन कितना ज़्यादा होगा, तो पोल्यूशन यहाँ पर हमारा जो सिंपल तरीका है, यहाँ पे हम लोग जो डायरेक्टली कोयले को जलाकर आज के टाइम पर बिजली को बनाते हैं, तो इस वाले प्रोसेस से कम से कम 5 गुना ज़्यादा पोल्यूशन होगा इस कोल गैसिफिकेशन का यूज़ करके। तो यही बताया गया कि भाई पोल्यूशन तो ऑब्वियस ही बात है बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है कोल गैसिफिकेशन के अंदर में। क्लियर हुआ? और इसी वजह से यहाँ पे बोला गया जो ये सिनगैस प्रोसेस है जहाँ पे हम लोग इस सिनगैस को बना रहे हैं, तो यहाँ पे क्या होता है, जो हाई क्वालिटी एनर्जी सोर्स है कोयला, कोयले को हम लोग यहाँ पे हाई क्वालिटी से लो क्वालिटी के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं और इसमें काफ़ी सारी एनर्जी भी लग जाती है, तो इसकी एफिशिएंसी थोड़ी सी डाउन हो जाती है। तो बेसिकली यहाँ पर दो प्रॉब्लम्स यहाँ पे बताई गई हैं कोल गैसिफिकेशन को लेकर। आई होप आप लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया है ये कोल गैसिफिकेशन क्या है, क्या प्रोसेस है और इसके क्या कंसर्न्स देखने को मिलते हैं। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे हम लोग डिस्कशन करेंगे सरोगेसी के बारे में। सरोगेसी क्या होता है, आपने थंबनेल भी देखा होगा, इसी के बेसिस पर बनाया गया है। थंबनेल को वापस से डेली करंट अफेयर वाले में मैंने चेंज कर दिया है, देखते हैं यहाँ पर ऐसे ही मैंने उसको चेंज कर दिया। तो इस वाले आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर 2 से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर आपको अलग-अलग टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, issues related to women, government policies, intervention, social empowerment, ये सारे टॉपिक आपको सिलेबस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो इन टॉपिक से आप इस वाले आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो।
अब यहाँ पे इस आर्टिकल को द हिंदू ने कवर किया है। यहाँ पे देख पाओगे हुआ क्या है, दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर पिटीशन डाली गई है, याचिका जारी करी गई है दो लोगों के थ्रू, और उन्होंने बोला ये जो सरोगेसी है आज के टाइम पर सिर्फ और सिर्फ मैरिड पर्सन के लिए आपने अलाउ कर रखी है, जो शादीशुदा लोग हैं वही यहाँ पर इस सरोगेसी के प्रोसेस को यहाँ पर आप कह सकते हो एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन जो बाकी जो सिंगल मैन हैं या सिंगल मदर्स हैं वो उनको भी यहाँ पर सरोगेसी के बेनिफिट्स मिलने चाहिए, वो भी यहाँ पर इस सरोगेसी के बेनिफिट्स को अवेल कर पाएँ। ठीक है, इसी कुछ चीज़ को लेकर पिटीशन डाली गई कि भाई यहाँ पर सरोगेसी का मुद्दा आज के टाइम पर काफ़ी कम लोगों तक रिस्ट्रिक्टेड है, तो इसको बढ़ा देना चाहिए। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं आखिरकार ये सरोगेसी क्या है। तो इसका मुद्दा मैंने आपको बता दिया, एक पिटीशन फाइल करी गई है दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर, वहाँ पे चैलेंज किया गया कि भाई आपने सिंगल मैन और सिंगल विमेन को क्यों इससे बाहर निकाल दिया, सिर्फ और सिर्फ मैरिड पर्सन्स के लिए सरोगेसी अलाउ कर रखी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो सिंगल मैन है उनके लिए भी अलाउ करो, उनको भी यहाँ पर इसके बेनिफिट्स मिलने चाहिए। पिटिशनर से यहाँ पर डायरेक्टली चैलेंज किया है किस चीज़ को, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी एक्ट को और सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट 2021 को। यह एक्ट क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा, डोंट वरी। ठीक है, ये बेसिकली सरोगेसी के बारे में चर्चा करता है, सरोगेसी क्या होती है वो भी आगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर पिटिशनर्स ने इन चीज़ों को चैलेंज किया है। अब डायरेक्टली चलो हम लोग समझते हैं सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट के बारे में। हमें दो एक्ट समझने हैं, एक तो सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट और दूसरा एआरटी यानी कि असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी एक्ट। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे बात करें सरोगेसी की, तो सरोगेसी का मतलब क्या होता है इसको समझते हैं। देखो सरोगेसी में हम लोग बोलते हैं एक तरीके से इसको बोला जाता है एक किराए की कोख। ठीक है, इसके बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन है। सरोगेसी एक ऐसा अरेंजमेंट होता है जहाँ पर एक वेमेन जो सरोगेट वेमेन होती है वो क्या करती है, वो यहाँ पर अग्री कर लेती है कि वो एक कपल के बच्चे को जन्म देगी। इसका मतलब क्या है, मान लो यहाँ पर एक कपल है, ये मैरिड मैन एंड वेमेन देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब ये दोनों यहाँ पर एक कपल हैं, लेकिन बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से यहाँ पर ये एक बच्चे को जन्म नहीं दे पा रहे हैं। देखो यहाँ पर एक इनफर्टिलिटी भी एक कारण हो सकता है, तो इसकी वजह से ये क्या करते हैं, इसकी वजह से सरोगेसी के प्रोसेस को अपनाएंगे, यानी कि ये क्या करेंगे, एक तीसरी वेमेन को हायर कर लेंगे, एक तीसरी वेमेन के अंदर यहाँ पर एक तरीके से बच्चे को जन्म दिलवाएंगे और उस बच्चे को यहाँ पर फिर ये बाद में जब बच्चे का जन्म हो जाएगा तो ये बाद में ले लेंगे। तो इसी को हम लोग बोलते हैं यहाँ पर सरोगेसी का प्रोसेस, यानी कि जो एक कोख होती है उस कोख को किराए पर लेना कुछ टाइम के लिए, जब तक बच्चा जन्म लेगा तब तक किराए पर लेना, फिर बच्चा जन्म ले लिया है उसको ले जाएंगे। इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं सरोगेसी। ठीक है, तो सरोगेसी एक ऐसा अरेंजमेंट है जिसमें जो वेमेन यानी सरोगेट वेमेन एग्री करती है कि हाँ वो यहाँ पर एक कपल के बच्चे को, जो दूसरा कपल है उसके बच्चे को यहाँ पर जन्म देगी। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर ये जो सरोगेसी है, इस सरोगेट को हम लोग कभी-कभी जेस्टेशनल कैरियर भी बोलते हैं। ठीक है, ये जेस्टेशनल सरोगेसी क्या होती है मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो।
ठीक है, इतना समझ में आया। तो यहाँ पे सरोगेसी का टर्म समझ में आना था। अब उसके बाद इस बिल के बारे में थोड़ी सी हम लोग चर्चा करते हैं। ये जो सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट है 2021 वाला, सॉरी एक्ट है ये, क्योंकि बिल था, पास हुआ, उसके बाद एक्ट बन गया। ये जो एक्ट है ये बेसिकली बात करता है कि मान लो कोई भी विमेन जो कि विडो हो यानी विधवा हो, या फिर डिवोर्सी हो जिसका डिवोर्स हो चुका हो, या फिर यहाँ पर आप कह सकते हो कोई कपल हो, यहाँ पे जो विडो और डिवोर्सी विमेन है उनकी उम्र 35 से 45 साल होनी चाहिए, या फिर कोई कपल होना चाहिए। सिर्फ इन्हीं लोगों को अलाउ किया गया है कि यही यहाँ पर इस सरोगेसी को कंडक्ट कर सकते हैं, इस सरोगेसी का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो अनमैरिड लोग हैं, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है विडो पर्सन है, विधवा है, उनकी भी शादी हो चुकी है, डिवोर्स ही है, शादी हो चुकी है, उसके बाद डिवोर्स हुआ है, यहाँ पे कपल्स हैं, उनकी शादी हो चुकी है, legally married women and man होंगे, तो यही यहाँ पर इस सरोगेसी को अवेल कर पाएंगे, यही अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो अनमैरिड वेमेन या फिर यहाँ पे जो होमोसेक्सुअल कैटेगरी के लोग हैं वो सब लोग यहाँ पर इस सरोगेसी को अवेल नहीं कर पाएंगे। इसी चीज़ को देखते हुए यहीं पर हम लोगों ने यह न्यूज़ डिस्कस करी है कि दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर दो लोगों ने पिटीशन डाली है कि भाई यहाँ पर आपने सरोगेसी के ऊपर काफ़ी रोक लगा रखी है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैरिड पर्सन इसको अवेल कर पाएंगे, आप ऐसा करो कि बाकी जो अनमैरिड लोग हैं, सिंगल मैन है, वो भी यहाँ पर इसको अवेल कर पाएँ। इसको लेकर यहाँ पे अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने केंद्र सरकार से यहाँ पर कुछ राय मांगी है। आने वाले छः सप्ताह के अंदर अंदर ये वापस से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में आने वाला है। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ है। फिर उसके बाद सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट के अंदर ये भी बोला गया कि ये कमर्शियल सरोगेसी को बैन करता है। ठीक है, यहाँ पर जो ट्रेड वगैरह होगा उस चीज़ को बैन किया जाएगा, यहाँ पर खरीदी बेचा जो चीज़ें जाएंगी उसको पूरी तरह से बैन किया जाएगा, और अगर कोई फिर भी ये काम करता है तो उसको 10 साल की सज़ा है प्लस 10 लाख रुपए का फाइन भी है। तो कमर्शियल सरोगेसी को बैन किया गया, लेकिन अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी को अलाउ किया गया है। अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी क्या होती है, यहाँ पर कोई भी पैसों का एक्सचेंज तो नहीं होगा, लेकिन जो मेडिकल और इंश्योरेंस बेनिफिट्स होंगे वो यहाँ पर उस सरोगेट मदर को मिल जाएंगे। ठीक है, मेडिकल एक्सपेंसेस वगैरह जो भी खर्चा होगा वो सब यहाँ पर उस सरोगेट मदर को मिलेंगे जो कि यहाँ पर उस बेबी को अपने कोख में पाल रही है। ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया है। आगे आते हैं, अब इसके अंदर क्या क्या चैलेंजेस हैं। देखो काफ़ी सारे चैलेंजेस बताए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर बोला गया कि आपने कमर्शियल सरोगेसी को बैन कर दिया है। अब इससे कमर्शियल सरोगेसी को बैन कर दिया तो इससे क्या होगा, जो सरोगेट मदर है उनके पास जो इनकम पहले आ रही थी वो इनकम अब आ नहीं पाएगी। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ कुछ थोड़ा बहुत ही फ़ायदा मिल पाएगा इनको। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया दूसरा पेट्रियार्कल नॉर्म्स को आप इंप्लीमेंट करो, यानी कि इस एक्ट से पता ये चलता है कि विमेन की कोई वैल्यू नहीं है क्या, विमेन की यहाँ पर विमेन का जो वर्क है उसकी कोई वैल्यू नज़र नहीं आ रही है, है ना। तो यहाँ पर इससे डायरेक्टली फंडामेंटल राइट जो है विमेन का, विमेन टू रिप्रोड्यूस का जो ये फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21 के अंदर, वो वायलेट होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये कुछ चैलेंजेस यहाँ पर सरोगेसी एक्ट के अंदर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, ये आपने क्लियर किया। सरोगेसी क्या होता है हमने डिस्कस कर लिया। सरोगेसी वैसे कि अलग अलग प्रकार की देखने को मिलती है। एक होता है जेस्टेशनल सरोगेसी, फिर अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी, जहाँ पर क्या होता है अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी के अंदर मैंने आपको बता दिया कि क्या होता है कि जो महिला जो कि बच्चों को जन्म दे रही है, एक कपल के बच्चे को जन्म दे रही है, तो इनको यहाँ पर थोड़ा बहुत कंपनसेशन मिल जाएगा। सॉरी, मॉनेटरी कंपनसेशन तो कुछ भी नहीं मिलेगा, कुछ पैसा नहीं दिया जाएगा, लेकिन मेडिकल एक्सपेंसेस वगैरह और इंश्योरेंस वगैरह यहाँ पर इनको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर कुछ भी मॉनेटरी बेनिफिट को बैन कर दिया गया है। और कमर्शियल सरोगेसी के अंदर क्या होता है, कुछ मॉनेटरी बेनिफिट्स वगैरह दिए जाते हैं, मॉनेटरी बेनिफिट्स भी दिए जाते हैं, उसके बाद मेडिकल एक्सपेंसेस और इंश्योरेंस वगैरह भी दिया जाता है। लेकिन कमर्शियल सरोगेसी को ये सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट बैन कर देता है कि कमर्शियल सरोगेसी नहीं की जाएगी, पैसों के दम पर यहाँ पर ये काम नहीं किया जाएगा। क्लियर हो गया। अब मैंने आपको बताया सरोगेसी के बारे में, तो यहाँ पर देखो एक तो ट्रेडिशनल सरोगेसी हुआ करती थी, लेकिन आज के टाइम पर ये यूज़ नहीं होती। आज के टाइम पर ये जेस्टेशनल सरोगेसी का काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। और अल्ट्रुइस्टिक और कमर्शियल सरोगेसी क्या है, ये तो आपने इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझ लिया है। अब ट्रेडिशनल और जेस्टेशनल के बारे में हम लोग समझते हैं। जेस्टेशनल के अंदर में आईवीएफ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। अब आईवीएफ टेक्नोलॉजी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो ये इन विट्रो फर्टिलाइजेशन क्या होता है आगे मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन ट्रेडिशनल सरोगेसी में क्या होता है, डायरेक्टली यहाँ पर कि मान लो देखो एक वेमेन को क्या करना है, बच्चे को जन्म दे रहा है, तो वेमेन के अंदर डायरेक्टली यहाँ पर जो स्पर्म्स हैं उनको इंसर्ट किया जाता है। ट्रेडिशनल सरोगेसी के अंदर ये किया जा रहा था, लेकिन जेस्टेशनल सरोगेसी के अंदर चीज़ें थोड़ी सी बदल जाती हैं, अलग तरीके से काम किया जाता है। मैं आपको समझाता हूँ क्या होता है। तो ये जो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन है इसके लिए भी एक एक्ट लाया गया है जिसको हम लोग आर्ट एक्ट के नाम से जानते हैं, यानी कि असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी। ये जो आर्ट है ये बेसिकली उन लोगों के लिए लाया गया है जिनके अंदर इनफर्टिलिटी है, जो कि यहाँ पर बच्चों को जन्म नहीं दे पा रहे हैं। ठीक है, वेमेन मैन दोनों के अंदर किसी के अंदर भी इनफर्टिलिटी हो सकती है, तो उनके लिए यहाँ पर इस आर्ट टेक्नोलॉजी को लाया गया। अब ये आर्ट टेक्नोलॉजी में होता क्या है इसको समझते हैं, जो आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है, है ना। बहुत सारे जो सेलिब्रिटीज़ हैं वो यहाँ पर इस सरोगेसी चाइल्ड को यहाँ पर आप देख पाओगे लेते हुए नजर आते हैं। बहुत सारे मतलब सेलिब्रिटीज़ के चक्कर में काफ़ी चर्चा में रहता है। आपने देखा होगा प्रियंका चोपड़ा, फिर शाहरुख खान, इन सब लोगों ने यहाँ पर इस सरोगेसी के थ्रू यहाँ पर बच्चे को लिया है। ठीक है, तो ये चीज़ें हम लोगों को देखने को मिल जाती हैं। अब ये जो हमारा, मैंने आपको बताया ना, जो जेस्टेशनल सरोगेसी है वो क्या होती है, इसको थोड़ा समझते हैं। सबसे पहली चीज़ क्या होता है, वेमेन में से हम लोग क्या करेंगे, पहले स्टेप में जो वेमेन का एग है, ठीक है, उस एग को लेंगे। एग को लेने के बाद यहाँ पर मैन का स्पर्म लेंगे और इस एग को, वेमेन के एग को और मैन के स्पर्म को, दोनों को यहाँ पर एक तरीके से कंबाइन कर देंगे। दोनों के कंबाइन करने के बाद क्या होगा, इस एग का फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हो एग अपने प्रोसेसिंग में आ जाएगा। एग यहाँ पर धीरे धीरे एम्ब्रियो बनने लगेगा, यहाँ पर ये बेबी के अंदर डेवलप होने लगेगा, क्योंकि यही होता है कि यहाँ पर जो एग होता है इसके अंदर एक फर्टिलाइजेशन करवाना होता है, तो वो स्पर्म के थ्रू किया जाएगा। तो स्पर्म से जब यहाँ पर इसको मिलाया गया तो इससे क्या होगा, एग का फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन स्टार्ट हो गया। अब ये धीरे धीरे क्या करेगा, यहाँ पर एम्ब्रियो बनने लगेगा, यानी बच्चे के अंदर तब्दील होने लगेगा। तो क्या होगा, जब ये एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो जाएगा तो इसको वापस से वेमेन के अंदर इंसर्ट कर दिया जाएगा, वापस से वेमेन के अंदर ट्रांसप्लांट कर दिया जाएगा।
ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं एम्ब्रियो ट्रांसफर। तो इस प्रकार से आपको ये देखने को मिलता है। ठीक है, जैसे कि ये फर्टिलाइज्ड एग है, यही एग के अंदर फर्टिलाइजेशन किया और ये एग फर्टिलाइज होने के बाद में धीरे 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 आप देख पाओगे किस प्रकार से ये बेबी के अंदर डेवलप होने लगता है। ठीक है, तो इसी टेक्नोलॉजी को हम लोग बोलते हैं आर्ट टेक्नोलॉजी, ध्यान रखना असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, ये आपको मैंने सिंपल से शब्दों में समझा दी है। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यहाँ पर इस प्रोसेस को बोला जाता है। क्लियर हो गया। कुछ लीगल प्रोविजन हम लोग को देखने को मिल जाते हैं इस एक्ट के अंदर में। जो ये आर्ट रेगुलेशन एक्ट पिछले साल लाया गया था, इसके अंदर कुछ लीगल प्रोविजंस क्या क्या हैं कि भैया जब भी यहाँ पर इसको परफॉर्म किया जाएगा तो एक नेशनल असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी और सरोगेसी बोर्ड को हम लोग सेटअप करेंगे, जो कि इस सरोगेसी के ऊपर ध्यान रखेगा। प्लस यहाँ पर जहाँ पर भी ये सर्विसेज दी जाएंगी उनके ऊपर ध्यान रखा जाएगा, कहीं पर इसका मिसयूज़ वगैरह तो नहीं हो रहा है और सेफ तरीके से इसका काम होना चाहिए, यह आप लोग को देखने को मिल जाएगा। फिर इसके अंदर कुछ दिक्कतें भी हैं। अभी हमने सरोगेसी एक्ट के बारे में चर्चा की थी, ये बेसिकली आर्ट एक्ट है, तो आर्ट एक्ट के अंदर भी काफ़ी सारी कमियां देखने को मिल जाती हैं। कमियां के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे पहला शॉर्ट कमिंग है कि अनमैरिड लोगों को यहाँ से हटा दिया गया है और जो हेट्रोसेक्सुअल कपल्स हैं उनको भी यहाँ से, या फिर ट्रांस पर्सन से या फिर होमोसेक्सुअल कपल हैं उनको यहाँ पे कवरेज नहीं मिला है। तो बेसिकली जो मैरिड पर्सन होंगे वही सिर्फ यहाँ पर इस सरोगेसी को अवेल कर पाएंगे। ठीक है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। दूसरी यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम आप लोग को देखने को मिल जाती है कि यहाँ पे जो रिप्रोडक्टिव चॉइसेस है वो कम हो जाती हैं, यानी कि इसका मतलब आपको क्या देखने को मिल जाएगा, यानी इस सरोगेसी को, इस आर्ट टेक्नोलॉजी को कौन अवेल कर सकता है, जो कि कपल इनफर्टाइल है, यानी कि खुद यहाँ पर एक बेबी को जन्म नहीं दे पा रहे हैं, तो बेसिकली यहाँ पर उनके लिए इस आर्ट टेक्नोलॉजी को लेकर आया गया है। I hope आप लोगों ने सरोगेसी समझ लिया, सरोगेसी से संबंधित इन दोनों एक्ट के बारे में समझ लिया। तो इनके अंदर सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है उसको हाईलाइट कर लेना कि अनमैरिड लोगों को यहाँ पे एक्सक्लूड कर दिया गया है, उनको कवरेज नहीं मिला है। इसी को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन डाला गया कि भाई अनमैरिड लोगों को भी इस पर्टिकुलर एक्ट के अंदर कवर करना चाहिए। क्लियर हो गया। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी ज़बरदस्त होने वाला है। आप देख पाओगे वीडियो के अंदर कितनी भरपूर मात्रा में इन्फॉर्मेशन भरी हुई है। ऐसी आपको डेली बेसिस पर ये वीडियो मिलता रहेगा। बहुत सारी चीज़ें मैं आपके साथ में यहाँ पर डिस्कस करता रहूँगा, लेकिन वीडियो को सपोर्ट करते रहना, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। ठीक है, वीडियो आजकल बहुत कम लोग ये वाला देख रहे हैं। द हिंदू का वीडियो अच्छे खासे लोग देखते हैं, इसको भी ज़रूर देखा करो, क्योंकि द हिंदू के अंदर जो आर्टिकल कवर नहीं हो रहा है वो मैं आपके साथ में यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा टाइम निकाल लिया करो, इसी वजह से इसको मैं एक दिन पहले अपलोड कर रहा हूँ आपके सजेशंस के ऊपर, तो डायरेक्टली आपको यहाँ पर हेल्प मिल जाए। तो जैसे तैसे मैं हेल्प प्रोवाइड करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप लोगों को भी सपोर्ट करना है, वीडियो को शेयर कर दिया करो। यहाँ पे ये जो आर्टिकल ये बात करता है फर्स्ट लेवेंडर फेस्टिवल के बारे में, हम डिस्कस करेंगे लेवेंडर कल्टीवेशन या फिर पर्पल रिवोल्यूशन के बारे में। तो इस आर्टिकल को जीएस पेपर थ्री से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर टॉपिक है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का और इंक्लूसिव ग्रोथ का, तो इन टॉपिक से ये वाला आर्टिकल आराम से रिलेट हो जाएगा। तो इसके ऊपर एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है कि इंडिया का पहला लेवेंडर फेस्टिवल यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर के भद्रवा वाले एरिया में देखने को मिला है।
जम्मू एंड कश्मीर जो है लेवेंडर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। लेवेंडर का जो ये पौधा है, ये आप देख पाओगे पर्पल कलर का एक पौधा सा नज़र आएगा। इसके यूज़ जो है बहुत अच्छी तरीके से इसका यूज़ किया जाता है साबुन के अंदर, परफ्यूम्स के अंदर, एरोमेटिक ऑयल्स के अंदर, क्योंकि इसमें से बहुत सारी खुशबू निकलती है। तो ये यहाँ पर हमारे लिए, खासकर हमारी इकॉनमी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आज के टाइम पर लेवेंडर को एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलता है। तो इसी चक्कर में भारत ने पहला लेवेंडर फेस्टिवल का उद्घाटन कर दिया जम्मू के भद्रवाह में। तो डायरेक्टली यहाँ पर ये क्वेश्चन बन सकता है वनडे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात करें लेवेंडर कल्टीवेशन के बारे में, तो लेवेंडर कल्टीवेशन यहाँ पे जब से किया गया है, इसने लगभग बहुत सारा रोजगार जनरेट किया। 5000 के आसपास जो फार्मर्स हैं, किसान भाइयों को यहाँ पर जॉब मिली है। प्लस उसके बाद लगभग 1000 से ज़्यादा जो फार्मिंग फैमिलीज़ हैं वो यहाँ पर इस लेवेंडर को कल्टीवेट कर रही हैं, इसको उगा रही हैं लगभग 200 एकड़ की ज़मीन पर। तो लेवेंडर को एक बहुत ज़्यादा आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि एक वैल्यू मिल चुकी है। इस प्रकार से यहाँ पर खेती होती है लेवेंडर की, काफ़ी सुंदर सा ये लग रहा है। और जो पर्पल रिवॉल्यूशन है, यानी कि यहाँ पे बैंगनी क्रांति आप कह सकते हो, तो ये बेसिकली लेवेंडर से ही संबंधित है। अब लेवेंडर के बारे में चर्चा करते हैं, लेवेंडर रिवॉल्यूशन क्या था। देखो, पर्पल रिवॉल्यूशन या लेवेंडर रिवॉल्यूशन, इसको लॉन्च किया गया था साल 2016 में ministry of science and technology के थ्रू। लेकिन ministry of science and technology की भी मदद करता है यहाँ पर council of scientific industrial research. ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट बॉडी है सीएसआईआर, ठीक है। तो सीएसआईआर की मदद से यहाँ पर लेवेंडर रिवॉल्यूशन को प्रॉपर लेकर आया जाता है। अब ये जो लेवेंडर कल्टीवेशन है, इसको लगभग जम्मू एंड कश्मीर के 20 के 20 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर प्रैक्टिस किया जाता है, इसको यहाँ पे लागू किया जाता है। अब यहाँ पर इस मिशन के अंडर में क्या होता है, जो फर्स्ट टाइम फार्मर्स हैं, यानी कि जो पहली बार इस लेवेंडर को उगाएंगे, इस लेवेंडर के पौधे को लगाएंगे, तो उनको यहाँ पर आप कह सकते हो कि काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। प्लस हमारा मेजर फोकस ये है कि आज के टाइम पर क्या होता है, हम लोग इस एरोमेटिक ऑयल यानी कि जो खुशबूदार काफ़ी सारे तेल आपको देखने को मिलते हैं, तो ये हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। लेकिन हमारे पास पोटेंशियल यह है कि हम लोग इस लेवेंडर की ग्रोथ को बढ़ाकर इनका प्रोडक्शन अपने कंट्री के अंदर कर सकते हैं खुद ब खुद, और इसको हम लोग खुद एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसी वजह से ये हमारी इकोनॉमी के अंदर काफ़ी अच्छी तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकता है, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ पर ये बैंगनी कलर का पौधा ये देख लिया है, लेवेंडर प्लांट के बारे में आप लोगों ने जान लिया है। तो लेवेंडर से काफ़ी सारे परफ्यूम वगैरह ही बनते हैं। कौन कौन से प्रोडक्ट बनते हैं? तो लेवेंडर से सबसे जो मेजर प्रोडक्ट बनता है वो होता है लेवेंडर ऑयल। बहुत खुशबूदार ऑयल होता है और पता है इसकी कॉस्ट भी बहुत महंगी है, लगभग दस हज़ार रुपये पर लीटर यहाँ पर ये ऑयल मिल पाता है। फिर उसके बाद लेवेंडर वाटर मिलता है, यानी कि क्या करते हैं हम लोग, देखो जो लेवेंडर ऑयल बनाते हैं तो लेवेंडर ऑयल को बनाते बनाते इसमें से कुछ पानी निकलता है, उसको हम लोग लेवेंडर वाटर बोलते हैं, वो भी काफ़ी खुशबूदार होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, उससे हम लोग इंसेंस स्टिक्स को बनाते हैं, यानी कि जो हमारी अगरबत्तियाँ होती हैं वो यहाँ पर लेवेंडर नेचुरल इंसेंस स्टिक्स को बनाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इस प्रकार से आपको ये मिल जाती हैं।
फिर उसके बाद लेवेंडर से मैंने आपको बताया काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हम लोग बनाते हैं, इनफैक्ट सोप वगैरह भी बनाया जाता है। उसके बाद में यहाँ पर परफ्यूम्स वगैरह और इंपॉर्टेंट ऑयल्स वगैरह को भी यहाँ पर बनाया जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। रूम फ्रेशनर्स जो होते हैं वो भी यहाँ पर लेवेंडर से बनाए जाते हैं। तो इसी वजह से लेवेंडर का इंपॉर्टेंस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। इंपॉर्टेंस क्या है कि देखो हमारी जो सरकार है वो डायरेक्टली फोकस कर रही है कि हम लोग को साल 2022 तक अपने फार्मर्स की इनकम को डबल कर देना है, हमें अपने किसान भाइयों की इनकम को जैसे तैसे दोगुना करना है। तो लेवेंडर यहाँ पर बहुत अच्छा यहाँ पर एक सोर्स है जो कि फार्मर्स की इनकम को डेफिनेटली डबल करेगा, प्लस हमारी कंट्री के अंदर स्टार्टअप इंडिया कैंपेन को भी बूस्टअप करेगा, एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाएगा। लेवेंडर के माध्यम से बहुत सारे यहाँ पर स्टार्टअप्स ओपन होने वाले हैं, प्लस बहुत सारे जो यूथ हैं वो ऑलरेडी इस पर्पल रिवोल्यूशन से फ़ायदा ले रहे हैं, इनकम जनरेट कर रहे हैं और हमारी कंट्री के लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं। तो ये इस लेवेंडर का इंपॉर्टेंस देखने को मिल जाता है। ओके, अब बात करते हैं लेवेंडर से संबंधित एक अरोमा मिशन है। अरोमा मिशन, अरोमा क्या है यहाँ पे खुशबूदार, आपको ध्यान रखना है, ये लेवेंडर से संबंधित है। तो ये अरोमा मिशन यहाँ पे लॉन्च किया गया है सी एस I R के थ्रू। सी एस I R क्या है मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले स्टार्टिंग में ही बताया था जब मैंने आपके साथ में आर्टिकल डिस्कस किया था। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ फिर से। यह है council of scientific research, sorry council of scientific and industrial research, आपको ये इस बॉडी का नाम देखने को मिल जाएगा। तो सी एस I R का एक बहुत बड़ा रोल है अरोमा मिशन के पीछे। ठीक है, अरोमा मिशन ने यहाँ पर पूरी तरह से अरोमा सेक्टर को बदल दिया है। यहाँ पर काफ़ी सारा रोजगार मिला है। ये जो मिशन है ये कहीं ना कहीं अरोमेटिक क्रॉप्स यानी कि जो खुशबूदार फसलें हैं उनको प्रमोट करता है। यहाँ पे खुशबूदार फसलों से क्या बनाएंगे हम लोग, कुछ इंपॉर्टेंट ऑयल्स वगैरह को बनाएंगे, परफ्यूम्स वगैरह बनाएंगे, उनका प्रोडक्शन करेंगे और उनको एक्सपोर्ट करेंगे। और इस मामले में भारत एक लीडर बन सकता है। हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इंडिया एक लीडर बनेगा, प्लस प्रोडक्शन करने के साथ साथ दुनिया भर में इन तेल को एक्सपोर्ट करेगा और इससे यहाँ पर पैसा कमाएगा। क्लियर हो गया, अरोमा मिशन आपको समझ में आ गया। अरोमा मिशन के अलग अलग फेस आपको देखने को मिल जाएंगे, फेस वन, फेस टू। जैसे कि फेस वन के अंदर यहाँ पे, अ, लगभग आप कह सकते हो 46 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो कि काफ़ी बैकवर्ड एरियाज हैं। तो इन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर लगभग आप कह सकते हो काफ़ी सारी ज़मीन, 6000 हेक्टेयर के आसपास की ज़मीन को कवर किया गया है। प्लस यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को, लगभग 44,000 के आसपास लोगों को ट्रेन किया गया है इस अरोमा मिशन के फेस वन के अंदर। इसी प्रकार से आपको ये फेज़ टू देखने को मिल जाता है अरोमा मिशन का, जो कि यहाँ पर ये बात करता है कि बहुत सारे जो एक तरीके से, अ, फार्मर्स उनको ट्रेनिंग वगैरह दी जा रही है, उनको हम लोग ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करवाएंगे। लगभग हमारे पूरे देश में 75,000 फार्मर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि वो इस लेवेंडर का कल्टीवेशन कर सकें। ठीक है, तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रखना। लेवेंडर को लेकर मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी है। कोई भी क्वेश्चन प्रीलिम्स या मेंस में बनता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर उसको सॉल्व कर पाओगे।
अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात कर रहा है सेला मकाओ के बारे में। हालांकि यहाँ पर इसके बारे में द हिंदू के अंदर कवरेज किया था हम लोगों ने, लेकिन इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के अंदर आपसे पूछा जा सकता है। तो अभी क्या हुआ है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक नया मंकी, एक नई प्रजाति पाई गई है जिसका नाम यहाँ पर सेला मकाओ है। अभी जो सेला मकाओ नाम रखा गया है बेसिकली ये अरुणाचल प्रदेश के सेला पास के ऊपर नाम रखा गया है। अरुणाचल प्रदेश में एक सेला पास नाम का एक जगह है जो कि तेरह हज़ार सात सौ फीट की ऊंचाई पर आपको ये देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर इस प्रकार से एक पास बना हुआ है, ये आप लोग देख पाओगे, ये है सेला पास। तो ये बेसिकली यहाँ पर आपको अरुणाचल प्रदेश में तवांग वाले रीजन के पास में देखने को मिल जाएगी। तो इसी वाले पास के नाम के ऊपर इस मंकी का नाम रखा गया है। तो एक नई स्पीशी यहाँ पर मिली है एक मंकी की जो कि अरुणाचल प्रदेश के अंदर पाई गई है। इसको सेला पास के ऊपर नाम देते हुए हमने सेला मकाऊ करके नाम रख दिया है। प्लस इस स्पीशी को आइडेंटिफाई किया गया है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के थ्रू और साथ ही साथ यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा के थ्रू। ये जो सेला पास है ये आपको अरुणाचल प्रदेश के अंदर दिरांग और तवांग वाले रीजन के बीच में देखने को मिल जाता है। ये दिरांग हुआ अरुणाचल प्रदेश के अंदर, ऊपर तवांग हुआ, इसी के बीच में यहाँ पर ये सेला पास देखने को मिल जाता है। ठीक है, कुछ इस प्रकार से आपको ये सेला पास का नज़ारा देखने को मिलता है। ये दिरांग हुआ, ये इधर तवांग हुआ, बीच में यहाँ पर ये सेला नज़र आता है। आगे आते हैं। अब यहाँ पे बोला गया देखो अरुणाचल प्रदेश के अंदर ज्योग्राफिकली ऑलरेडी मकाऊ नाम के बंदर पाए जाते हैं। अरुणाचल प्रदेश के अंदर मकाका मुंजला करके यहाँ पर कुछ बंदर पाए जाते हैं, है ना। अब यहाँ पर ये जो सेला मकाऊ, ये जो नया स्पीशी मिली है ये थोड़ी सी डिफरेंट है, ये भी बताया गया। इसके अंदर थोड़े बहुत चेंजेस देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि इसकी कलरिंग वगैरह गोल्डन कलर का यहाँ पर ये देखने को मिल जाता है, इसके हेयर वगैरह यहाँ पर ब्राउन कलर के देखने को मिलते हैं। तो वो सारी बातें यहाँ पर थोड़ी बहुत बताई गई हैं जो कि आपसे नहीं पूछी जाएगी, बस खाली नाम ज़रूर ध्यान रखना और सेला पास की लोकेशन ध्यान रखना, क्योंकि इसी लोकेशन के बेसिस पर क्वेश्चन बन जाता है कि सेला पास कहाँ पर स्थित है, तो आपको ध्यान रखना है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, दिरांग और तवांग के बीच में। अब बात करते हैं जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में, क्योंकि इसी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने यहाँ पर इस सेला पास के बारे में जो है इन्फॉर्मेशन दी है। तो सबसे पहली चीज़ आप देखोगे तो इतना है। फिर उसके बाद में यहाँ पर जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को लेकर आपसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ministry of environment and forest के अंडर में आती है। डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन भी बन जाते हैं। इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया था 1961 में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसी प्रकार से जानवर की खोज के लिए यहाँ पर ये बॉडी काम करती है। इसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता के अंदर देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर 16 अलग अलग रीजनल स्टेशंस इसके बनाए गए हैं हमारे पूरे देश में अलग अलग जगह पर। क्लियर हो गया। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे बंगो सागर एक्सरसाइज के बारे में। ये बंगो सागर एक्सरसाइज क्या है, बोंगो सागर एक्सरसाइज। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर इंडिया एंड इट्स नेबरहुड, साथ ही साथ various security forces agencies and their mandate करके एक टॉपिक नजर आता है। तो हुआ क्या है, इंडिया बांग्लादेश नेवी एक्सरसाइज का यहाँ पर ये थर्ड एडिशन देखने को मिला है। ये जो पूरा का पूरा तीसरा एडिशन हुआ है बोंगो सागर का, ये हुआ है कहाँ पर, ये हुआ है पोर्ट मोंगला पर। पोर्ट मोंगला बेसिकली आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है।
ठीक है, बांग्लादेश पर आपको ये पोर्ट मोंगला देखने को मिलेगा। और बांग्लादेश का ये चित्तागोंग पोर्ट, यानी इसको हम लोग चट्टोग्राम या चित्तागोंग के नाम से जानते हैं, यह भी पिछले कुछ दिनों में काफ़ी चर्चा में था, आपको याद होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बांग्लादेश ने इस वाले पोर्ट का भारत को एक्सेस दिया है, भारत यहाँ पे इस पोर्ट का आराम से इस्तेमाल कर सकता है, है ना। तो बेसिकली क्या हुआ है, अभी यहाँ पर जो थर्ड एडिशन की बोंगो सागर नाम की अभ्यास हुआ है, ये जो बोंगो सागर का अभ्यास हुआ है, ये यहाँ पर इसमें हमारी नेवल एक्सरसाइज इसको हम लोग बोलते हैं। ये नहीं कि भारत और बांग्लादेश की जो नेवी है वो नेवी बी नेवी के बीच में ये अभ्यास होता है। ये दोनों नेवी यहाँ पर इस एक्सरसाइज को, इस अभ्यास को कंडक्ट करती हैं। इस अभ्यास के यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स के बारे में चर्चा करें तो एक एनुअल एक्सरसाइज है, हर साल यहाँ पर ये बोंगो सागर नाम का अभ्यास होता है। इसका जो सेकंड एडिशन आप लोगों को देखने को मिलेगा ये हुआ था बे ऑफ बंगाल के अंदर साल 2020 में। अब उसके बाद साल 2022 के अंदर इसका तीसरा एडिशन हुआ है। इनका मेजर फोकस होता है कि आपस में कोऑपरेशन को हम लोग बढ़ा सकें, जो भी यहाँ पर एक दूसरे कंट्रीज़ की यहाँ पर स्किल्स है उसको एक दूसरे के साथ में शेयर कर सकें और अपने डिफेंस कोऑपरेशन को बढ़ा सकें। ये सिंपल सा मकसद है। उसके बाद में ये जो तीसरा एडिशन हुआ है इसके अंदर किस किस ने पार्टिसिपेशन किया, इंडिया ने पार्टिसिपेट किया इस एक्सरसाइज के अंदर। इंडिया की साइज से यहाँ पे क्या था, इंडियन नेवल शिप कोरा, भारत का एक जहाज़ है कोरा, और बेसिकली यहाँ पर एक गाइडेड मिसाइल कॉर्वेट है ये कोरा। कॉर्वेट क्या होता है देखो मैं आपको बता दूं, पहले भी मैंने आपको बता रखा है पहले, एक होता है कॉर्वेट और एक होता है फ्रीगेट और एक होता है तीसरा डिस्ट्रॉयर। ये तीनों नाम यहाँ बहुत अच्छे से ध्यान रखना। इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है देखो, ये तीनों लड़ाकू जहाज़ हैं जिस जो कि यहाँ पर वॉरशिप हम लोग कहते हैं, लड़ने में मदद करते हैं। जो कॉर्वेट होता है ये साइज़ में थोड़ा सा छोटा होता है, फ्रिगेट कॉर्वेट से बड़ा होता है और डिस्ट्रॉयर सबसे बड़ा होता है, सभी में हथियार लगे हुए होते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर भारत का इंडियन नेवल शिप कोरा जो कि एक कॉर्वेट है, प्लस यहाँ पर सुमेधा आपको देखने को मिल जाएगा, एक गाइडेड मिसाइल कॉर्वेट सुमेधा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, इन दोनों शिप ने क्या किया है अभी इस पार्टी इस एक्सरसाइज के अंदर पार्टिसिपेशन किया है। ये इंडिया की साइड से हो गया और बांग्लादेश की साइड से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया बी एन एस अबू उबैद और अली हैदर, ठीक है। ये दोनों ही गाइडेड मिसाइल फ्रीगेट हैं। अगेन यहाँ पर कॉर्वेट से बड़ा ये फ्रीगेट देखने को मिलता है, ये भी जहाज़ हैं। तो इन्होंने मिलकर पार्टिसिपेशन किया इस तीसरे एडिशन वाली बोंगो सागर नाम की एक्सरसाइज में। तो ये तो बोंगो सागर वाले के बारे में पूछ लिया गया। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है वनडे एग्जामिनेशन के अंदर, ये जो बोंगो सागर अभ्यास है ये किस किस देश के बीच में होता है, तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में देखने को मिलता है। अब इंडिया और बांग्लादेश के बीच में और भी बहुत सारी एक्सरसाइजेज और भी बहुत सारे अभ्यास होते हैं, जैसे दोनों कंट्रीज़ की मिलिट्री के बीच में यहाँ पर संप्रीति नाम की अभ्यास होता है। उसके बाद में दोनों कंट्रीज़ के मिलिट्री एक्सरसाइज में अगर हम लोग बात करें तो एक और नाम है शांतिर ओर्गोसेना। दोनों कंट्रीज़ की एयरफोर्स के बीच में टेबल टॉप, दोनों कंट्रीज़ की नेवी के बीच में I N B N corporate के नाम से एक अभ्यास होता है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक अभ्यास ऐसा भी होता है जिसमें बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, यूएई सब यहाँ पर कंट्रीज़ देखने को मिल जाते हैं, जिसको हम लोग संवेदना के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आप लोग ध्यान रखना, ये कुछ अभ्यास के बारे में, कुछ एक्सरसाइजेस के बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है। शॉर्ट आर्टिकल था, इस वजह से मैंने आप लोगों को बता दिया, इंपॉर्टेंट था, एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है।
उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आज का एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये बात करता है इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में। हम समझेंगे और साथ ही साथ अपने लक्ष्मीकांत पॉलिटी का यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट कवर करेंगे, आखिरकार ये इंटर स्टेट काउंसिल होता क्या है। तो पहले तो समझते हैं news क्या है। देखो, इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू से रिलेट कर पाओगे। सिलेबस के अंदर federalism, cooperative federalism, central state relations, inter state relations, ये सारे टॉपिक आपको सिलेबस में देखने को मिल जाते हैं। तो लक्ष्मीकांत के अंदर अलग से ये टॉपिक मेंशन है, वो इंटर स्टेट काउंसिल का, वो मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। देखो, अब ये चर्चा में किस लिए द हिंदू ने इस आर्टिकल को कवर किया है। यहाँ पे मुद्दा ये देखने को मिल रहा है कि जो इंटर स्टेट काउंसिल है इसको वापस से रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया है। हमारे प्राइम मिनिस्टर इसके चेयरमैन हैं, प्लस यहाँ पे सभी राज्यों के आपको चीफ मिनिस्टर देखने को मिलता है यहाँ पर, प्लस छः यूनियन मिनिस्टर्स इसके मेंबर्स देखने को मिलेंगे। तो इसको वापस से रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया है। जो यूनियन मिनिस्टर्स हैं वो यहाँ पर एक परमानेंट इन्वाइटीज़ होंगे इस इंटर स्टेट काउंसिल के अंदर में। प्लस यहाँ पे सरकार ने बोला है कि हम लोग इस स्टैंडिंग कमेटी को, क्योंकि इंटर स्टेट काउंसिल से संबंधित यहाँ पर एक स्टैंडिंग कमेटी आती है, तो इस कमेटी को भी वापस से रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया है। और जो आंध्र प्रदेश, असम, बिहार, गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, इनके जो चीफ मिनिस्टर्स आपको देखने को मिलेंगे, इन सबको यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि ये सभी जो मेंबर्स बनेंगे, ये सभी आपको मेंबर्स देखने को मिल जाएंगे इस स्टैंडिंग कमेटी के, यानी इस इंटर स्टेट काउंसिल के अंदर एक स्टैंडिंग कमेटी आती है। अब जितनी भी बातें करिए इसको थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं। अभी तक आपने कुछ समझा नहीं होगा कि ये क्या है इंटर स्टेट काउंसिल, क्या है यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी। तो चलो इसको समझते हैं आखिरकार ये क्या है मुद्दा, प्लस इसमें कौन-कौन लोग होते हैं। जब हम लोग इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में पढ़ते हैं तो यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में रिकमेंडेशन सरकारिया कमिश्नर ने दे दिया था। ठीक है, जो आर एस सरकारिया हैं, जस्टिस आर एस सरकारिया, इनके चेयरमैनशिप के अंदर सरकारिया कमीशन बना। तो सरकारिया कमीशन ने एक रिकमेंडेशन दिया। रिकमेंडेशन देते हुए बोला कि बिल्कुल यहाँ पर हमारे पास एक परमानेंट इंटर स्टेट काउंसिल होना चाहिए। परमानेंट इंटर स्टेट काउंसिल होगा तो इससे काफ़ी कुछ हो जाएगा। तो इसी वजह से हमारे संविधान के अंदर आर्टिकल 263 के अंदर आप देख पाओगे इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में जिक्र है। इंटर स्टेट काउंसिल बेसिकली एक रिकमेंडेटरी बॉडी है, यानी कि देखो मान लो कि एक तरफ यूनियन और स्टेट है, यानी कि हमारी केंद्र सरकार है और राज्य सरकार है, या फिर यूनियन और बहुत सारे स्टेट्स हो सकते हैं, या फिर स्टेट और स्टेट हो सकता है। इनके बीच में अगर कुछ डिस्प्यूट है, इनके बीच में अगर कोई विवाद है, तो उस विवाद को सॉल्व करने के लिए इस इंटर स्टेट काउंसिल को बनाया गया। तो एक रिकमेंडरी बॉडी आपको ये देखने को मिलती है जिसके पास पावर है कि वो यहाँ पर इस पूरे मुद्दे को, जो भी यहाँ पर इशू है, या केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में, या राज्य और राज्य के बीच में, तो इन इशू को इन्वेस्टिगेट कर सके और उसमें अपने रिकमेंडेशन दे सके। ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल को बनाया गया ताकि जो लोग हैं, पब्लिक इंटरेस्ट है, उसको हम लोग एक पूरा प्रोटेक्शन दे पाएँ। ये हमारा मेजर फोकस है। ठीक है, तो यहाँ पर जो लोग हैं, लोगों के प्रोटेक्शन के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है, दो राज्यों के बीच में, या फिर सेंटर और स्टेट के बीच में, या फिर सेंटर और या एक से ज़्यादा स्टेट्स के बीच में कोई डिस्प्यूट है, उसको रिजॉल्व करने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल आया।
अब ये जो काउंसिल है ये साल में तीन बार मिलता है, आपको ध्यान रखना है, तीन बार बैठता है साल में। प्लस इसके अंदर एक स्टैंडिंग कमेटी भी देखने को मिल जाती है, वो भी इसी काउंसिल की है। लेकिन इस इंटर स्टेट काउंसिल के अंदर जब ये काउंसिल बनाया गया है तो काफ़ी सारे मेंबर होंगे इसके अंदर, हाँ ऐसा ही है। तो इसके अंदर कौन कौन होता है, इसके चेयरमैन होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्लस यहाँ पर जो सभी राज्य हैं सभी राज्य के चीफ मिनिस्टर भी आते हैं, वो भी यहाँ पर मेंबर्स होते हैं। प्लस हमारे पास कुछ यूनियन टेरिटरीज है जिसके पास लेजिस्लेटिव असेंबली है, जैसे दिल्ली हो गया, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर हो गया। तो ये सारे यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर आपको लेजिस्लेटिव असेंबलीज देखने को मिलती हैं। तो इस लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर क्या होता है, इसी राज्य के अंदर सीएम भी होता है, सॉरी इस यूनियन टेरिटरी के अंदर सीएम भी होते हैं। जैसे दिल्ली के अंदर आज के टाइम पर सीएम देखने को मिलते हैं एक यूनियन टेरिटरी होने के बावजूद भी, पुडुचेरी के अंदर भी ये आपको देखने को मिलता है, है ना। तो बेसिकली यहाँ पर कुछ यूनियन टेरिटरीज जहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके चीफ मिनिस्टर भी यहाँ पर आप कह सकते हो इसके इस काउंसिल के मेंबर होते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर जो कैबिनेट रैंक के छह मिनिस्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के, उनको भी नॉमिनेट किया जाता है हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू। तो कुल मिलाकर ये सारे लोग यहाँ पर इसके इंटर स्टेट काउंसिल के अंदर आते हैं, ये सभी लोग यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल के मेंबर बनते हैं। अब जब मेंबर बन गए तो उनका मेजर काम क्या है भाई, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को सपोर्ट करना। यहाँ पे स्टेट और सेंटर के बीच में कुछ पावर्स दी गई हैं, पावर्स डिवाइड कर रखी हैं, आप अपनी पावर्स के हिसाब से आगे ग्रो करो, अपने पावर्स के हिसाब से चलो। इसी फेडरलिज्म को सपोर्ट किया जा रहा है कि आपस में दोनों मिलकर काम करें, एक संघवाद का ढांचा यहाँ पर फॉलो करें। कोई भी विवाद होता है तो उस विवाद को रिजॉल्व करने के लिए ये इंटर स्टेट काउंसिल काम करता है, ठीक है। तो हमारे जो स्टेट्स के रिलेशंस है प्लस सेंटर और स्टेट के रिलेशंस है उसको मेंटेन करने के लिए ये बॉडी काम करती है। ओके, आगे आते हैं। अब यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल के पास में काफ़ी सारा पोटेंशियल देखने को मिलता है, डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर, पब्लिक हेल्थ को लेकर, इकोनॉमिक प्लानिंग को लेकर, फेडरलिज्म को लेकर, लॉ एंड ऑर्डर, हमारा लोकल जो गवर्नेंस है उसको मजबूत करने के लिए ये सारी पावर्स आज के टाइम पर इंटर स्टेट काउंसिल के पास देखने को मिल जाती हैं। अब इंटर स्टेट काउंसिल की एक स्टैंडिंग कमेटी होती है, जैसा मैंने आप लोगों को बताया। तो इस कमेटी को सेटअप किया गया था, बनाया गया था 1996 में। अब यहाँ पर ये जो कमेटी है बेसिकली ये भी यहाँ पर कंसल्टेशन करती है, यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर देखती वगैरह है। और उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, इस कमेटी के अंदर भी बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। तो इस कमेटी के अंदर लगभग आप देख, देख पाओगे कौन कौन से होते हैं। यूनियन होम मिनिस्टर देखने को मिल जाएंगे, जो हमारे होम मिनिस्टर होते हैं वो चेयरमैन होते हैं, plus five union cabinet ministers होंगे, प्लस नौ चीफ मिनिस्टर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली इन सभी लोग के थ्रू मिलकर क्या होता है, ये पूरी की पूरी एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई जाती है। और इस कमेटी का जो सेक्रेटेरिएट है इसको सेटअप किया गया था 1991 में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर यहाँ पर, मतलब इस पूरे बॉडी को हेड करने वाली बॉडी कौन है, हेड करने वाला जो व्यक्ति है वो आप देख पाओगे एक सेक्रेटरी होता है to the government of India. तो साल 2011 से एक सेक्रेटरी यहाँ पर इस कमेटी को हेड करते हैं, आपको ध्यान रखना है। यह बेसिकली काम करता है जोनल काउंसिल के सेक्रेटेरिएट की तरह भी। जोनल काउंसिल एक अलग चीज़ है, वो अलग का अलग से टॉपिक लक्ष्मीकांत के अंदर। अभी हम लोग यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में समझ रहे हैं, तो इंटर स्टेट काउंसिल आपको समझ में आ चुका है, ठीक है। फंक्शंस क्या है, अगेन वापस से ये चीज़ें रिपीट हो चुकी हैं। सेंटर स्टेट के रिलेशंस को यहाँ पर प्रोटेक्शन देना या स्टेट और स्टेट के रिलेशंस को यहाँ पर मेंटेन करके चलने का काम करता है हमारा इंटर स्टेट काउंसिल।
अब ये तो आपने समझ लिया, ये सारी बातें कहाँ पे मेंशन है, 263 के अंदर, आर्टिकल 263 के अंदर। उसके बाद में राज्यों के बीच में ट्रेड और कॉमर्स को लेकर जो विवाद होता है उसको लेकर भी एक बॉडी है, inter state trade and commerce. ये आर्टिकल 301 से लेकर 307 तक मेंशनड है हमारे पार्ट 8 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। फिर उसके बाद में इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट भी एक मुद्दा आता है, यानी दो राज्यों के बीच में पानी को लेकर विवाद है। एक नदी है जो कि बहुत सारे राज्यों से बह रही है, अब एक राज्य ने क्या किया, अपने यहाँ पर डैम बना दिया और वो जो नदी का पानी है वो दूसरे राज्य में पहुंच नहीं पा रहा है। तो पानी को लेकर ऐसे बहुत सारे विवाद हैं, कावेरी रिवर डिस्प्यूट, ठीक है, इस प्रकार से मैं कितने ही नाम ले लूँ, बहुत सारे डिस्प्यूट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, खासकर सदर्न इंडिया के अंदर। तो इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो इन सारे डिस्प्यूट को खत्म करने के लिए भी यहाँ पे हमारे पास कौन सी बॉडी है, inter water, inter state water dispute नाम की, ठीक है। आर्टिकल 262 के अंदर इसके बारे में मेंशन्ड है। आर्टिकल दो सौ बासठ जो है हमारे संविधान का, वो बात करता है कि जो भाई राज्यों के बीच में वाटर डिस्प्यूट्स होते हैं उसके लिए भी हमारे पास एक बॉडी है जो कि आर्टिकल दो सौ बासठ के अंदर में है, जो कि inter water state inter water inter state water dispute को रिजॉल्व करने का काम करती है। उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया, इस पूरे बॉडी के अंदर आपको दो प्रोविजन देखने को मिल जाएंगे। इस आर्टिकल के अंदर दो प्रोविजन है। प्रोविजन यहाँ पर यह है कि भाई जो पार्लियामेंट है वो पार्लियामेंट ही यहाँ पर, यानी कि अगर दो राज्यों के बीच में नदी के पानी को लेकर लड़ाई हो रही है तो इस पूरे मुद्दे को सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट ही देख सकता है। सुप्रीम और दूसरा यहाँ पर पॉइंट ये बोलता है कि भाई पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे लॉ नहीं बना सकता। ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट के पास यहाँ पे कोई भी पावर नहीं है वो इस चीज़ की सुनवाई करे। यहाँ पे जो पावर है वो पार्लियामेंट के पास है। इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न ये है यहाँ पर जो पार्लियामेंट है वो प्रॉपरली यहाँ पर इस चीज़ को देखेगी, परखेगी और फिर उसके बाद यहाँ पे भेजा जाएगा, लोगों को अच्छे से जांच पड़ताल की जाएगी, लोगों को कितना नुकसान हो रहा है, फार्मर्स को मदद मिल रही है या नुकसान हो रहा है, वो काम यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट नहीं कर पाएगी। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर दो जनों के बीच का यहाँ पर वो जो डिस्प्यूट है, एक कंप्लेंट आई है, उसको यहाँ पर देखने का काम करेगी। तो इसी वजह से यहाँ पर जो वाटर को लेकर जो डिस्प्यूट होता है, पानी को लेकर जो दो राज्यों के बीच में विवाद है, उस पर सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे कोई रोल नहीं रहता, सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट यहाँ पर वो कानून बना सकता है, पार्लियामेंट यहाँ पर वो जजमेंट पास कर सकता है, पार्लियामेंट इसको एजुकेट यानी कि इसको देख सकता है, इसके ऊपर जजमेंट पास कर सकता है। ठीक है, तो मैंने आपको इंटर स्टेट काउंसिल के साथ साथ इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट के बारे में भी समझा दिया है। फिलहाल यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ चर्चा इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में हुई है, जो कि दो सौ तिरसठ के अंदर हमारे इस आर्टिकल के अंदर 263 में ये सारी बातें मेंशन्ड है। क्लियर हुआ? तो I hope आपको यहाँ पर काफ़ी सारी बातें बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। ये सारी बातें मैंने आपको सिंपल से शब्दों में बता दी हैं। नाउ इसी के साथ वीडियो को समाप्ति करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोग एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो दिन से जब मैंने रिवीजन नहीं करवाया तो काफ़ी सारे कमेंट्स भी आते हैं कि सर लास्ट में जैसा आप ओवरव्यू दे रहे थे, एक ओवरव्यू दे दिया करो, वो काफ़ी अच्छा था, हमें काफ़ी सारी चीज़ें वापस से रिकैप करने में मदद मिल जाती है। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, पाँच मिनट और लगते हैं, हम लोग यहाँ पर ये काम भी कर लेंगे।
तो अभी एक सेकंड रुक जाओ, स्टार्टिंग में पहुंचने दो। हमने कितना सारा डिस्कशन कर लिया है तो ऑब्वियसली यहाँ पर ज़रूरत पड़ जाती है कि हाँ एक ओवरव्यू ले लिया जाए। तो सबसे पहले आर्टिकल में हम लोगों ने कोल गैसिफिकेशन के बारे में चर्चा की है। यहाँ पे सरकार का टारगेट है 2030 तक हम लोग 100 मिलियन टन तक का कोल गैसिफिकेशन कर सकें। कोल गैसिफिकेशन क्या है, कोल से यहाँ पर गैस को बनाना कैसे बना सकते हैं, ऑक्सीजन कोल वाटर तीनों को साथ में जलाया जाएगा, इससे हम लोग को गैस मिलेगी, सिन गैस मिलेगी। सिन गैस के अंदर आप देख पाओगे हमारा कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोजन दोनों चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। कोल गैसिफिकेशन का क्या फ़ायदा होता है, स्टील कंपनीज के अंदर हम लोग कोकिंग कोल की जगह इस कोल गैसिफिकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोयले के यूजेस क्या-क्या होते हैं वो समझे, कोयले के प्रकार क्या-क्या होते हैं वो समझे, हाइड्रोजन के अंदर कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन मिल जाता है कोल गैसिफिकेशन की वजह से, फिर कोल गैसिफिकेशन से क्या-क्या प्रॉब्लम्स, क्या-क्या कंसर्न्स होते हैं, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। फिर उसके साथ-साथ हमारी एफिशिएंसी के अंदर भी एक गिरावट देखने को मिल जाती है, यानी कि आप कह सकते हो कि जो कोयले है, कोयले की पावर जो है वो काफ़ी कम हो जाती है जब हम लोग इसको गैस में कन्वर्ट करते हैं। तो फिर अगले आर्टिकल में हमने सरोगेसी को लेकर चर्चा की है, जीएस पेपर टू को लेकर इस आर्टिकल को इंपॉर्टेंट हम लोग बोल सकते हैं। यहाँ पे एक पिटीशन डाला गया दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर, दो लोगों के थ्रू उन्होंने बोला कि भाई जो सरोगेसी है वो यहाँ पर जो अनमैरिड लोग हैं उनके लिए भी अलाउ करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो सरोगेसी है वो अनमैरिड लोगों के लिए नहीं है। अब सरोगेसी क्या है तो आपको पता है सरोगेसी बेसिकली यहाँ पर किराए की एक कोख ली जाती है, यानी कि एक कपल आपको देखने को मिल जाएंगे। अब वो जो कपल हैं उनके अंदर किसी कारण की वजह से कोई इनफर्टिलिटी या फिर कोई भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से वो बच्चे को जन्म नहीं दे पा रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है वो यहाँ पर इस सरोगेसी को अपनाते हैं, एक तीसरी वेमेन को हायर करते हैं और यहाँ पर उनके उस तीसरी वेमेन के वॉर्म में यहाँ पर उस बच्चे का बर्थ यानी उसका जन्म दिलवाते हैं। इसी को हम लोग सरोगेसी बोलते हैं, किराए पर एक कोख ली जाती है। अब सरोगेसी को लेकर सरोगेसी रेगुलेशन एक्ट देखने को मिल जाएगा, 2021 का ये एक्ट है। ये बात करता है कि जो मैरिड लोग हैं वही सिर्फ यहाँ पर इस सरोगेसी को अवेल कर सकते हैं, जो अनमैरिड लोग हैं वो अलाउ उनको नहीं किया गया है। प्लस यहाँ पे कमर्शियल सरोगेसी यानी कि कुछ पैसा वगैरह से संबंधित यहाँ पे खरीदी बेची वाली जो मुद्दा है उसको बैन किया गया है। प्लस अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी को अलाउ किया गया है। अल्ट्रुइस्टिक सरोगेसी क्या है तो यहाँ पर जिस भी वेमेन के थ्रू हम लोग यहाँ पर बच्चे को जन्म दिलवाएंगे उस वेमेन को कुछ मेडिकल एक्सपेंसेस, उसका यहाँ पर मेडिकल खर्चा, प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो इंश्योरेंस वगैरह मिल जाता है। सरोगेसी के बारे में हम लोगों ने समझ लिया। सरोगेसी अलग अलग प्रकार की है, अल्ट्रुइस्टिक, कमर्शियल, फिर ट्रेडिशनल और जेस्टेशनल। यहाँ पे फिर ट्रेडिशनल और जेस्टेशनल के बीच का डिफरेंस मैंने आपको बताया। आज के टाइम पर जेस्टेशनल का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है, जिसको हम लोग इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के अंदर क्या होता है अभी मैंने आपको डिटेल्स एक्सप्लेन किया है। वेमेन के एग को लेकर और प्लस मैन के स्पर्म को लेकर इनका एक प्रिपरेशन तैयार करने के बाद में एग को फर्टिलाइज करेंगे और फर्टिलाइज होने के बाद में इस एग को वापस से ट्रांसफ़र या फिर ट्रांसप्लांट कर दिया जाएगा वेमेन के अंदर में, तो इससे यहाँ पर वो जो बच्चा है वो डेवलप होना चालू हो जाएगा। तो ये हमने आर्ट टेक्नोलॉजी के बारे में भी जान लिया था। फिर अगले आर्टिकल में हम लोगों ने लेवेंडर के बारे में डिस्कशन किया। लेवेंडर फेस्टिवल क्या है, इंडिया का पहला लेवेंडर फेस्टिवल का उद्घाटन हो चुका है जम्मू के भद्रवाह वाले एरिया के अंदर में। लेवेंडर की वजह से काफ़ी सारे लोगों को मदद मिल रही है। लेवेंडर आपको ये बैंगनी कलर का पौधा देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर काफ़ी सारी खुशबू नज़र आती है।
फिर लेवेंडर रिवॉल्यूशन या पर्पल रिवॉल्यूशन क्या है, जिसको लॉन्च किया गया था 2016 में, जहाँ पे मेजर फोकस है हमारा, हम लोग इसकी लेवेंडर प्लांट्स की, इस पौधे की खेती को बढ़ाएं और इससे हम लोग काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को बनाएं। इससे काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं जैसे खुशबूदार ऑयल और उसके बाद साबुन, देन उसके बाद यहाँ पे कुछ इंसेंस स्टिक्स वगैरह बनाई जाती हैं जिसको हम लोग यहाँ पर बनाकर एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। फिर अरोमा मिशन भी इसी से संबंधित है। अरोमा मिशन का फेज़ वन और फेज़ टू हमने अभी डिस्कस किया। फिर अगले आर्टिकल में सेला मकाऊ वाले जानवर के बारे में जाना, इस आर्टिकल को जीएस पेपर थ्री से रिलेट कर पाओगे। अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक नया, आप कह सकते हो ये जो जानवर है, जो मंकी है, ये पाया गया है। और अरुणाचल प्रदेश के अंदर लगभग 13,700 फीट की ऊंचाई पर एक सेला पास नज़र आता है। सेला पास बेसिकली अरुणाचल प्रदेश में दिरांग और तवांग ये दोनों टाउन के बीच में स्थित है, जैसा आप यहाँ पर देख पाओगे। तो इसी सेला पास टनल के नाम पर इस बंदर का नाम रखा गया है। ये एक नई प्रजाति मिली है जिसका पिक्चर आपने अभी देखा। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसको फाउंड किया है। Zoological survey of India ministry of environment and forest के अंदर में आता है। फिर अगले आर्टिकल में बंगो सागर एक्सरसाइज के बारे में हमने डिस्कशन किया। बोंगो सागर एक्सरसाइज ये इंडिया और बांग्लादेश के बीच में होती है। ये अभी थर्ड एडिशन हुआ है पोर्ट मोंगला की तरफ। पोर्ट मोंगलो क्या है मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझाया। फिर उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कशन किया कि जो सेकंड एडिशन है वो बे ऑफ बंगाल के अंदर हुआ था। इस तीसरे एडिशन में भारत की कॉर्वेट्स यहाँ पर शिप हैं, प्लस यहाँ पे बांग्लादेश की कॉर्वेट शिप हैं। फिर इंडिया बांग्लादेश के बीच में और भी काफ़ी सारी एक्सरसाइजेज होती हैं, Sampriti, table top, IBN corporate इस नाम की, वो भी हम लोगों ने डिस्कस की। फिर इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में हम लोगों ने समझा, इंटर स्टेट काउंसिल क्या होता है, प्लस कैसे वर्क करता है। अभी इस इंटर स्टेट काउंसिल को वापस रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया है। जो सरकारिया कमीशन है बेसिकली उसके चेयरमैनशिप के अंडर में यहाँ पर इस इंटर स्टेट काउंसिल को एक परमानेंट बॉडी बनाने के बारे में चर्चा की गई थी। आर्टिकल 263 के अंदर इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में मेंशन है। दो स्टेट या फिर यहाँ पे इस यूनियन और स्टेट के बीच में कोई यहाँ पर डिस्प्यूट होता है तो उसको रिजॉल्व करने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल है। साल में तीन बार यहाँ पर यह मिलता है। उसके बाद इसके अंदर यहाँ पे पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर देखने को मिलते हैं एज अ चेयरमैन। फिर उसके बाद ये सारे मेंबर्स जो कि ऑलरेडी मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बता दिया है। उसके बाद इंटर स्टेट काउंसिल के अंदर एक स्टैंडिंग कमेटी नजर आती है जिसको 1996 में सेटअप किया गया था। इसके अंदर हमारे होम मिनिस्टर प्लस पाँच यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर और नौ चीफ मिनिस्टर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद इसका भी काम क्या है मैंने आपको समझाया। फिर हम लोगों ने इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट को समझा, यानी कि पानी को लेकर यहाँ पे कोई दो राज्य में विवाद रहता है तो उसको रिजॉल्व करने के लिए आर्टिकल 260 के अंदर कुछ प्रोविजंस हमारे देखने को मिल जाते हैं। ओके, तो ये था हमारा रिवीजन। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।